मैं हूँ अवद अपनों को दिल में कैद किये हुए अपनी यादों के मोतियों को तहजीब के डोरियों में पिरोय हुए आओ, रूबरू हो मुझसे मैं हूँ अवद लखनाओ शहर हमेशा से ही अपनी एतिहासिक समारको और मुगलई खान पान के लिए जाना गया है मुगलई खान पान की बात करें तो यहां के जाने माने लजीज कबाब सबसे पहले हमारे जहन में आते हैं इन कबाबों की लोग प्रियता सिर्फ लकनों तक ही सीमित नहीं है बलकि ये पूरे विश्व में लखनवी कबाब के नाम से मश्वूर है हासियत में मसाले हैं जो सिग्रे ने किसी को बताया नहीं है हम लोग को खुद नहीं मालूम है हमारे उस्मान भाइट उन्डे कबाबी हम लोग तो वरकर है मतलब यह है कि फैमा से यहां पुरे वर्ड कबाब कबाब के शुरुवाती दौर की बात करें तो वह एक कहानी के रूप में बताई गई है लखनों के पूरवजों का मानना है कि कबाब की उत्पत्ती एक नवाब द्वारा हुई थी जिनका पसंदीदा वेंजन था कबाब हाला कि उम्र के साथ उनकी तब्यत खराब होती गई जिसकी वज़े से वह कबाब का लुथ नहीं उठा पा रहे थे इसके बाद सन 1996 में हाजी रैज एहमद ने अमीनाबाद में टुंडे कबाब शुरू किया जो अब ग्रैंटसन्स ओफ टुंडे कबाबी के नाम से जाना जाता है कबाब में यहां गिलावटी कबाब होते हैं कबाब लिए और लिए और अविट लावटी का बाद से लिए जवेश्टी के लिए विर्यानी अगरा तास्टी होते हैं झावटी कबाब होते हैं नवाबों के दौर से खाए जाने वाले ये लजदतार कबाब आज तक लखनो शहर की पहचान बने हुए है झाले वाले ये लखनो शहर की पहचान बने हुए है